आज फिर से कश्मीरी पंडित अपनी जन्मभूमि छोड़ने के लिए, पलायन करने के लिए फिर से मजबूर हो गए हैं। एक बार उन्नीस सौ नब्बे में हुए थे और एक बार अब फिर से वो पलायन करने के लिए मजबूर हो गए। जब उनका नरसंहार हो रहा है, जब वो इसके विरोध में सड़क पे प्रदर्शन करते हैं, तो आज की वहां मौजूदा भाजपा सरकार उनको प्रदर्शन करने के लिए भी अनुमति नहीं देती, उनको उनकी कॉलोनियों के अंदर बंद कर दिया जाता है। सरकार अगर इस तरह से अपने ही लोगों के साथ इस तरह का बर्ताव करेगी तो आदमी का दुख दुगना हो जाता है। आज एक ही चीज मांग रहे हैं कश्मीरी पंडित और कुछ नहीं मांग रहे तुमसे। वो कह रहे हैं हमारी सुरक्षा का इंतजाम करो, और भारतीय जनता पार्टी की सरकार उनकी सुरक्षा देने में पूरी तरह से नाकाम रही है। और इनके पास कोई योजना नहीं है, किसी तरह की कोई योजना नहीं है। जब भी वहां पे घाटी में कोई भी मर्डर होता है तो मीडिया में आने लगता है गृह मंत्री ने उच्च स्तरीय मीटिंग बुलाई। अरे कितनी मीटिंग बुलाओगे यार, अब एक्शन चाहिए हम लोगों को। अब कश्मीर एक्शन मांगता है, भारत एक्शन मांगता है। बहुत हो गई तुम्हारी मीटिंग। योजना क्या है तुम्हारे पास, प्लान क्या है तुम्हारे पास, प्लान बताओ देश को। अरे मीटिंग बहुत हो गई तुम्हारी, कुछ एक्शन करके दिखाओ यार। जमीन के ऊपर लोग मर रहे हैं जमीन के ऊपर। बीजेपी पूरी तरह से फेल हो चुकी है कश्मीर में। ये ना खुद कुछ कर पा रहे हैं, ना किसी की सुनते हैं। पिछले तीस साल में दो बार ऐसे मौके आए जब कश्मीर में बीजेपी का शासन था, और पिछले तीस साल में दो बार ऐसे मौके आए जब कश्मीरी पंडित कश्मीर से पलायन करने को मजबूर हुए। जब जब भाजपा का शासन आता है कश्मीर के अंदर, कश्मीरी पंडित कश्मीर से पलायन करने के लिए मजबूर हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? इसका मतलब भाजपा वालों से कश्मीर संभलता नहीं है। साढ़े चार हजार कश्मीरी पंडितों को पीएम रिलीफ प्लान के तहत कश्मीर में बसाया गया, लेकिन उनसे बॉन्ड साइन कराया गया कि तुमको काम कश्मीर में ही करना पड़ेगा, अगर तुमने कभी ट्रांसफर भी मांगी तो तुमको नौकरी से बेदखल कर दिया जाएगा। आज कश्मीरी पंडित ये मांग कर रहे हैं कि इस बॉन्ड को कैंसिल किया जाए। आज इस मंच से पूरा हिंदुस्तान मांग करता है कि कश्मीरी पंडितों के साथ जो तुम लोगों ने बॉन्ड साइन किया, इस बॉन्ड को कैंसिल करो। कश्मीरी पंडित कोई भेड़ बकरी थोड़ी है कि उनको बॉन्ड साइन करके तुम बंधुआ मजदूरों की तरह वहां पे रखोगे। आप इस तरह का बॉन्ड कैसे साइन करा सक, करा सकते हो? और अभी जब कश्मीरी पंडितों ने कहा कि हमारा ट्रांसफर करो यहाँ से, हमारी जान खतरे में है, तो इन्होंने एक सौ सतहत्तर कश्मीरी पंडितों का कश्मीर में ही जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर कर दिया, और वो पूरी लिस्ट इन्होंने सोशल मीडिया में डाल दी भाजपा वालों। अब ये बेचारे कह रहे हैं कि आतंकवादियों को एक तरह से न्योता दे रही है बीजेपी की, देखो ये कश्मीरी पंडित यहाँ रह रहा है, ये यहाँ रह रहा है, ये यहाँ रह रहा है। ये तो एक तरह से आतंकवादियों को न्योता देने वाली बात हो गई। सारे कश्मीरी पंडित इसके खिलाफ हैं कि ये लिस्ट लीक क्यों की गई। तो दोस्तों आज इस मंच से हम चार मांग करते हैं। सबसे पहले भाजपा की केंद्र सरकार पूरे देश के सामने प्लान रखे, आपका क्या एक्शन प्लान है देश के सामने रखो। दूसरी चीज, कश्मीरी पंडितों के साथ जो तुमने बॉन्ड साइन किया ये बॉन्ड कैंसिल किया जाए। तीसरी चीज, इनकी आज जितनी भी डिमांड है वो सारी डिमांड पूरी होनी चाहिए। और चौथी बात, इनको सुरक्षा प्रदान की जाए। और आज इसी मंच से मैं पाकिस्तान को भी ललकारना चाहता हूं, ये ज्यादा हिम्मत मत करो, ये छिछोरी हरकतें मत करो। अगर तुमको लगता है कि इस तरह की हरकतें करके तुम कश्मीर ले लोगे, कश्मीर हमारा है।
हमारा था और हमारा रहेगा। कश्मीर को कोई भारत से अलग नहीं कर सकता। आज मैं इस मंच से सारे कश्मीरी पंडित भाई बहनों को बोलना चाहता हूं, aam aadmi party आपके साथ खड़ी है। और केवल कश्मीरी पंडित नहीं, जम्मू कश्मीर में रहने वाले एक एक व्यक्ति को कहना चाहता हूं, aam aadmi party आपके साथ खड़ी है, आपके हर संघर्ष में खड़ी है। आपको न्याय दिलाने के लिए हम हर मुमकिन कदम उठाएंगे। तन मन धन से हम आपके साथ खड़े हैं।